यहां पर आज हिंदुस्तान का पूरा का पूरा ओपोजिशन आज यहां खड़ा हुआ है हर पार्टी के नेता है और हमें यहां आज क्यूं आना पड़ा क्योंकि जो हमारी आवाज है उसे पार्लिमंट हाउस में दबाया जा रहा है हमारा सिर्फ एक सवाल है क्या हिंदुस्तान की सरकार ने पेगसस को खरीदा हाँ या ना क्या हिंदुस्तान की सरकार ने अपने लोगों पर पेगसस हत्यार का इस्तिमाल किया हाँ या ना हम सिर्फ यह जानना चाते हैं हमें क्लियरली बताया गया है सरकार ने बताया है कि पेगसस पे कोई में भी बातचीत नहीं होगी हाउस में मैं हिंदुस्तान के युवाओं से जंता से पूछना चाता हूं कि आपके फोन के अंदर नरेंद्र मोदी जी ने एक हत्यार डाला है मेरे खिलाफ वो हत्यार का प्रेव किया गया सुप्रीम कोट के खिलाफ उस हत्यार का प्रेव किया गया बाकी नेताओं के खिलाफ वो हत्यार प्रेव किया गया प्रेस के लोगों के खिलाफ ये हत्यार का प्रयोग किया गया अक्टिविस्ट के खिलाफ इस हत्यार का प्रयोग हुआ तो सदन में बात क्यों नहीं होनी चाहिए क्या कारण है कि सदन में बात नहीं हो रही हैं यह सवाल है हमारे बारे में कहा जाता है कि हम पारिलिमेंट हाउस को डिस्टर्ब करने हम सिर्फ हमारी जो जिमिदारी है उसे पूरा करना चाहते हैं और मैं सिर्फ एक कॉंग्रेश पार्टी का नेता नहीं बोड़ रहा हूं हर एक पार्टी का नेता आपको यह बताएगा कि हम सिरफ अपनी जिम्मेदारी पूरा करना चाहरे हैं यह जो हित्यार है यह हिंदुस्तान के खिलाफ यूज किया गया है इस हित्यार को अतंक के खिलाफ प्रयोग करना चाहिए देश-द्रोईयों के खिलाफ प्रयोग करना चाहिए हम नरेंद्र मोदीजी से अमिच्छा से यह पूछ रहे हैं कि आपने इस हत्यार का प्रयोग हिंदुस्तान के लोकतंत्र के खिलाफ क्यों किया हिंदुस्तान के लोकतंत्र ने क्या किया जो आपने सत्यार को लोग तंत्र के खिलाख यूज किया है यह सवाल है अब जो भी ऑपोजिशन के लोग कहना चाहते हैं हर पार्टी के लोग प्लीज आप कहिए अपने बात कही है थो तीन लोग बोली हमारी सब के तरब शे आपने बात कही है कि अगर आप आप यह एक तरि बात कर दिया स्वाल के अगर हमारे हमारे सामने क्या प्रोब्लम है और देख की जनता को यह समझन होगा अगर हमने कह दिया नहीं करेंगे और हम किसी और चीज पर के इसक kijoundry करेंगे पेगसिस का उसके बाइद कोई डिसकॉशन नहीं हो सकता मगर जो पेगसिस का मामला है वो हमारे लिए नैशनलिजम का मामला है प्रीजन का मामला है क्योंकि ये जो हत्यार है ये लोग कंच्रा के खिलाफ इस्थिमाल किया गया है यह प्रिवसी का मामला नहीं, मेरे लिए प्रिवसी का मामला नहीं, मेरे लिए यह एंटी नेशनल काम है, नरेंद्र मोदी जी ने और अमिट शाल जी ने हिंदुस्तान की लोकतंत्रिक आत्मा पर छोट मारी है, कि इसलिए हम पेकसेज पेस्केशन चाहते हो ओर इससी लिए हम पेकसेज पेस्केशन पेस्केशन होने से Пछली हम कहीं मंत्री पुर्जी मंत्री चाहिए को सब्सक्रान करते हैं कि चबाद धər सब्सेफान कि सहते हैं जनता जानती है कि हिंदुस्तान के लोग पंत्र पर आतरमन हुआ है एप मिल में टीर मारा गया है हम सिर्व ये बात करना चाहते हैं पर्लमंट में पहला सवाल क्या ये सरकार नी किया हा या न और दूसरा में डिसकास करना चाहते हैं इस प्रीजन कहा कहा लगा मामलता बेनरटगा कर दखेग करते हैं कुंसिडराप प्रेमीं और मेंकि धृ is that the house there, the Lok Sabha and the Rajya Sabha, is our, is the place where we have to speak. And everybody unitedly here, Mamataji, us, everybody, says that we want a discussion on Pegasus. And I explain to you why we want a discussion on Pegasus. The government is refusing to give us a discussion on Pegasus. Obviously, the government has done something wrong. Obviously, the government has done something that is dangerous for the country. Otherwise, they would say, please have a discussion. So, that is the real issue here. First of all, we want a discussion in the Lok Sabha and the Rajya Sabha, where either the Prime Minister, who has ordered this action, or the Home Minister, who is party to ordering that action, because nobody else can do it. No information, broadcasting minister, nobody can do it. The Prime Minister can do it, and the Home Minister can do it, after consideration from the Prime Minister. Why? Because Pegasus is a weapon sold from one country to another country. A Chief Minister cannot decide to use Pegasus. So, the first point is, we want a discussion. The second point is, we want an inquiry. Thank you. If you want to subscribe to the channel, you can click on the bell button. Click on the bell button.